Hi everyone, it's me Hamza and you are watching HT Reacts. Welcome back to the channel. कैसे हैं आप सब? ठीक ठाक हैं? उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे, खैर खैरियत से होंगे, इंजॉय कर रहे होंगे। आज हम बात करने वाले हैं जी एक वीडियो पे जिसका मुझे कोई आइडिया नहीं है, बिल्कुल कोई आइडिया नहीं है। और वो ये है कि भारतीय सेना ने 48 घंटे के अंदर अंदर लिया Sanjay Sharma का बदला। अब मुझे नहीं पता Sanjay Sharma कौन है, ना मैंने इतना सोशल मीडिया पे देखा, ना किसी ने मुझे जो है ना डीएम वगैरह किया। जब भी कोई, बहुत सारे ऐसे अच्छे दोस्त हैं हमारे आप सब्सक्राइबर्स में से जो हमें बड़ी इन्फॉर्मेशन देते रहते हैं और इस तरह हम वहाँ के करंट अफेयर्स हैं, जैसे अगर कभी न्यूज़ ना देख सकें तो हम आगाह रहते हैं। तो देखते हैं जनाब Sanjay Sharma साहब कौन थे और इनका बदला कश्मीर कश्मीर का लिखा हुआ है थंबनेल पे, कश्मीर में ही कुछ हुआ होगा। देखते हैं 48 घंटे में बदला कैसे हुआ। आइए शुरू करते हैं। 3 2 1 and
हेलो फ्रेंड्स, जय हिंद। हिंदुस्तान स्पेशल में आपका स्वागत है दोस्तों।
हेलो हेलो
कश्मीर घाटी के अवंतीपुरा में सुरक्षा बलों और आतंकवादियों के बीच मुठभेड़ हुई।
के कश्मीर का जिक्र है। हम्म
मुठभेड़ में सुरक्षा बलों ने दो आतंकवादियों को मार गिराया है। मारा गया एक दहशतगर्द हाल ही में पुलवामा में कश्मीरी पंडित Sanjay Sharma की हत्या में शामिल था।
सही। ओह, तो ये पंडित थे Sanjay Sharma।
भारतीय सेना ने 48 घंटे से भी कम समय में Sanjay Sharma पर जानलेवा हमला करने वाले आतंकवादी को मार गिराया है। दूसरे उग्रवादी की पहचान अभी होना बाकी है।
हो ही जाएगी, एक मारा गया दूसरा भी पकड़ा जाएगा।
मौके से हथियार भी बरामद हुए हैं। एडीजीपी कश्मीर विजय कुमार ने बताया कि मारे गए आतंकवादी की पहचान पुलवामा के आकिब मुश्ताक भट्ट के रूप में हुई है।
आगे मुश्ताक
उसने शुरुआत में हिजबुल मुजाहिदीन उग्रवादी संगठन के लिए काम किया था।
हिज़बुल मुजाहिदीन हाफिज सईद।
अब वह टीआरएफ आतंकी संगठन के साथ काम कर रहा था। एडीजीपी ने बताया कि आतंकी आकिब Sanjay Sharma की हत्या में शामिल था। दूसरी तरफ पाकिस्तानी मीडिया भारत के बढ़ते हुए रक्षा बजट से काफी परेशान दिखाई दे रहा है।
भारतीय सेना की जय। भारतीय सेना ने आज एक ऐसा काम कर दिखाया जो शायद बड़ी मुश्किल से होता है पूरी वर्ल्ड में कहीं पे भी। सिर्फ इजरायली इंटेलिजेंस या इजरायली आर्मी ये काम करने की काबिलियत रखती है। इतने दुर्गम इलाके में, पुलवामा जैसे एरिया में जाकर के Sanjay Sharma, जो एक कश्मीरी पंडित की दो दिन पहले यानी कि 48 घंटे पहले हत्या हुई थी, उसकी हत्यारे को ढूंढ निकाला और ढूंढ निकाल के उसे लिक्विडेट यानी उसे खत्म कर दिया, उसे मार गिराया।
हम्म ठोक दिया, सही किया।
वो आतंकी जिसका नाम अ, अतीक मुश्ताक भट्ट था, वो उस आतंकी को मार गिराया ही नहीं, उसको वो वो करा दिया जिसके लिए वो आया था। ये है वो आतंकी, और ये हिजबुल मुजाहिदीन का आतंकी था, पुलवामा का रहने वाला था। और आ, मारने के बाद ये भाग गया था। इसको लग रहा था कि हमारी, हमारी आर्मी से ये बच के भाग सकता है। इसकी ये बिटिया जिसकी फोटो सारी कंट्री ने देखी, सबकी आंखों में आंसू आए इस बच्चे को देख के। जरा सी बच्ची की क्या गलती थी कि इसका बाप का साया इसके सिर के ऊपर से उठ गया।
यार ज़ाहिर सी बात है यार,
लेकिन हमारी आर्मी नहीं भूलती, हमारी आर्मी ने आज इस आदमी को ढूंढ के निकाला, 48 घंटे में इसको लिक्विडेट कर दिया।
बिल्कुल। ठोका और बच्ची को इंसाफ दिया,
एक एक आतंकी और मारा गया। ये सारे के सारे बहत्तर हूरें लेने आते हैं और बहत्तर हूरों से मिलवाना हमारी आर्मी का काम, और हमारी आर्मी ये काम बखूबी कर रही है।
बखूबी कर रही है। देखें जी, पहली बात तो ये कि ये जो इनके दिमाग में कीड़ा डाला जाता है ना बहत्तर हूरों वाला, या फिर जन्नत वाला और पता नहीं काफरों को मारने वाला, या फिर हर उस मुसलमान को मारने वाला जो उनकी आइडियोलॉजी को फॉलो नहीं करता, ये सब एक ही जगह से निकलते हैं और उसका ताल्लुक है एक स्पेसिफिक फ़िरके से। मैं नाम नहीं लूँगा, वो फिर उनमें से कई लोग आते हैं कि यार भैया हम भी उस फ़िरके के हैं लेकिन हम तो ऐसे नहीं करते। अरे सर आप हो या ना हो, लेकिन आपके उलमा की जो किताबें लिखी हुई हैं या आपके जो उलमा ने ट्रांसलेशन की है कुरान की, उसको रख कर ही इन लोगों का ब्रेन वॉश किया जाता है। बात सीधी सी है जी, हर वो इंसान जो किसी भी बेगुनाह को, मुस्लिम हो या नॉन मुस्लिम हो, उसको अगर नुकसान पहुंचाता है तो वो मज़हब का काम तो कर नहीं रहा। क्योंकि हम सब ये मानते हैं ना कि जिसने हमें बनाया है, परवरदिगार, भगवान, अल्लाह, जितने नाम आप कह लें, गॉड, उसने हम सबको बनाया और हम सबको डिफरेंट डिफरेंट ग्रोहों में, ग्रुप्स में बांट दिए। अब हर रिलीजन में अच्छे और बुरे की तमीज़ रखी गई है, तो हम और आप कौन होते हैं किसी को उसके मज़हब की बुनियाद पे निशाना बनाने वाले? मैं तो इतना समझता हूँ। आज सुबह ही मेरी अपने एक क्लास फेलो से बहस हो गई थी, उन्होंने स्टेटस कुछ ऐसा लगाया हुआ था जिस पे मैंने ऑब्जेक्शन किया कि भाई अगर, मैं बता देता हूँ आपको, मैं मैं छुपाऊँ क्यों आपसे, मैं उनका बस नाम नहीं बताता, मैं स्क्रीनशॉट लगा देता हूँ। हुआ कुछ ऐसे कि उन्होंने एक स्टेटस लगाया हुआ था कि शिया को ज़कात देने से आपकी ज़कात अदा नहीं होगी, इस्लाम शिया को ज़कात देने से रोकते हैं। अब मैंने कहा यार कलमा तो शिया भी पढ़ते हैं, कलमा हम भी पढ़ते हैं, सुन्नी भी पढ़ते हैं, तो मुसलमान होने की शर्त क्या है? मुसलमान होने की शर्त है आपने कलमा पढ़ना है, आप मुसलमान हो गए। अब शियों के कुछ इख्तलाफात हैं, वो कुछ सहाबा वगैरह को नहीं मानते, जिसकी बेस पे चंद फ़िरके उन्हें कहते हैं कि भाई ये काफिर हैं। तो मैंने उसे कहा कि भैया देखो मेरी बात सुनो, सिर्फ नॉन मुस्लिम्स जो है ना वो हम सबको देख के कहते हैं ये मुसलमान है, हम एक दूसरे को देख के नहीं कहते कि हम मुसलमान हैं, ठीक है, हम एक दूसरे को कहते रहते हैं भी काफिर है, भी काफिर है। तो मैंने कहा यार देखो वो एक तंजीम है जो कि फ्लड विक्टम्स की, गरीबों की मदद कर रही है, ज़कात फितराना चंदा इकट्ठा करके। तो अगर किसी गरीब के मुंह में वो नवाला डाल रही हैं तो तुम्हें इससे क्या प्रॉब्लम है?
He was like नहीं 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 नहीं, ऐसे नहीं होता। मैंने कहा यार मतलब अब किसी से उसका मज़हब और फ़िरका पूछ के उसे रोटी दी जाएगी। आपके घर कोई फ़कीर आएगा, आप उसे ये पूछोगे कौन से मज़हब से है तू? <laughs> तो मैं मैं हैरान हो गया कि इतना वो पढ़ा लिखा है, लेकिन कहते हैं ना कि जैसी आप सोसाइटी में जैसे लोगों के दरमियान रहेंगे वैसे हो जाएंगे। वो क्योंकि बैठता है ज़रा जिहादी मुल्लों के पास तो वो जिहादी बनता जा रहा है। बड़ी कोशिश की है समझाने की, नहीं समझता, क्योंकि दिमाग में कीड़ा फिट हो गया ना, वो बैठ गया जाके अंदर। अब ये जो थे भाई साहब, इन्होंने एक पंडित को कत्ल किया और फिर भाग के चले गए, और अपने आप में तो बड़ा इन्होंने कारनामा किया, लेकिन किसी भी इंसान को नाहक कत्ल करना आपको ये कोई दीन इजाज़त नहीं देता। इनको पता नहीं कौन सा मज़हब पढ़ाया जाता है, कौन सा इस्लाम पढ़ाया जाता है, जो इन्हें ये कहता है कि फ़लाने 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 या इन सबको मार दो तो तुम्हें बहत्तर हूरें मिलेंगी। भाई हूरों का तो पता नहीं, तुम्हें बहत्तर जो है ना फैंटा लगाने वाले लोग ऊपर ज़रूर मिलेंगे जहन्नुम में, क्योंकि तुम सीधा जाते हो जहन्नुम में सारे। जब ये मारे जाते हैं ना, ये ये जितने अगर कोई जिहादी सुन रहे हैं <laughs> तो भाई तुम्हें बहत्तर हूरें नहीं मिलेंगी वहाँ। वहाँ पे बहत्तर जो है ना बेहतरीन किस्म के लित्तर लगेंगे तुम्हें और सड़ोगे तुम जहन्नुम में। अब देखें ना, छोटी सी बच्ची है वो बेचारे, उसके उसके बाप का क्या कसूर था? कोई तुम्हारे साथ कोई पर्सनल दुश्मनी नहीं थी, तुम्हें उसने कुछ कहा नहीं, तुम्हारी फैमिली को हर्ट नहीं किया, तुमने ऐसे ही जाके मार दिया उसको। तो बिल्कुल बेहतरीन काम किया। और मैं तो कहता हूँ किसी भी मुल्क की आर्मी हो, कोई भी शख्स कोई भी शख्स मज़हब के नाम पे, किसी तंजीम के नाम पे मुल्क के ख़िलाफ़, मुल्क के लोगों के ख़िलाफ़ हथियार उठाता है, उसे ठोको, इररिस्पेक्टिव के कौन सा है मज़हब और कौन सी है तंजीम, ठोक दो। नहीं ठोकेंगे ना, देखें इनको, इन इन जैसे लोगों को ठोका नहीं जाएगा ना। आज ये एक को मारे, कल पाँच को मारेगा, फिर हिम्मत बढ़ जाएगी दस को मारेगा, मज़ीद हिम्मत बढ़ेगी, पकड़ा नहीं जाएगा, ख़ुद पे जैकेट बांध के हज़ारों बंदों को ठोकेगा। तो इस इट्स बेटर कि अभी मार दो इनको। बहरहाल जी, अब इसको मार देने से उस बच्ची का बाप तो वापस नहीं आएगा, लेकिन एटलीस्ट उसके दिल को सुकून होगा कि मेरे बाप का जो हत्यारा था, कातिल था, वो मारा गया। रात को चैन से सो तो सकेगी। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में जी। बड़ा अच्छा कारनामा किए। सी यू गाइस।